नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक business ओनर हैं और अपने business को ग्रो करना चाहते हैं तो ये बात आपको अच्छे से समझनी होगी कि business की ग्रोथ केवल sales की ग्रोथ पर निर्भर करती है। इसीलिए ज़रूरी है वो टेक्निक सीखने की जिससे हम अपने business में अपनी sale को बढ़ा सकें। तो आज बात करते हैं how to grow sale. हम ऐसा क्या करें कि हमारे business में हमारे sales का वॉल्यूम बढ़ जाए। sales का वॉल्यूम बढ़ेगा तो आपके पास टर्नओवर बढ़ेगा, टर्नओवर बढ़ेगा तो आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता जाएगा और जब प्रॉफिट बढ़ेगा तो आपकी कंपनी की ग्रोथ निश्चित है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो फ्रेंड्स, अगर हम अपनी sales को ग्रोथ पर लेकर जाना चाहते हैं तो हमें तीन बातें समझना बहुत ज़रूरी है। तीन ऐसे तरीके जिससे हम अपनी sales को बढ़ा सकते हैं। बल्कि वैसे तो sales को बढ़ाने के बहुत सारे तरीके हैं, जैसे मेरी Videos काफ़ी सारी आपने देखी होंगी कि आप मार्केट को, मार्केटिंग को बढ़ाते हैं तो sales बढ़ सकती है, आप फॉलोअप की स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करते हैं तो sales बढ़ सकती है, आप अपने कंज्यूमर से रिलेशनशिप बिल्डअप करते हैं तो sale बढ़ सकती है, रेफरेंस business मिलता है तो sale बढ़ सकती है, या आपका कंज्यूमर आपका लॉयल कस्टमर है और आपको हमेशा रिकमेंड करता है उससे भी sale बढ़ती है, रिपीट ऑर्डर कंज्यूमर के आते हैं उससे भी sale बढ़ती है। पर आज हम कुछ बात करेंगे business मैनेजमेंट से संबंधित कि ऐसा हम क्या करें कि हमारे business की ग्रोथ भी हो और sales भी इंक्रीज हो जाए। तो हम बात करेंगे तीन टॉपिक पर। एक तो प्रोडक्ट रेंज हम बढ़ाएँ तो हमारी sales बढ़ सकती है, और प्रोडक्ट रेंज बढ़ाने से खाली नहीं होता है, उससे संबंधित बहुत सारे काम हमें और करने होते हैं। इसके अलावा हम कंज्यूमर की कंजम्पशन बढ़ा दें, ये भी बहुत सारी कंपनीज इस फार्मूले को इंप्लीमेंट करती हैं। वो ऐसा कुछ करती है जिसकी वजह से कंज्यूमर उसी प्रोडक्ट की कंजम्पशन बढ़ा देता है, ऐसे अवेयर करती है कंज्यूमर को। इसके अलावा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बढ़ाएं तो भी हमारी sale बढ़ सकती है। पर सब कुछ डिपेंड करता है मार्केटिंग पर। अगर आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी अच्छी है तो ये सारी चीज़ें भी आपके लिए बहुत बेहतरीन काम करेंगी। मार्केटिंग से रिलेटेड अगर आप बहुत सारी Videos देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पर आपको Videos मिल जाने वाली हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ब्रांड्स ऐसा क्या करते हैं जिसकी वजह से उनकी sale कर, बढ़ती है, चाहे वो डाबर हो, आईटीसी हो, यूनिलीवर, नेस्ले और इसके अलावा विप्रो, पतंजलि, अमूल, आदित्य विक्रम, आदित्य बिरला ग्रुप, गोदरेज, टाटा, जितनी भी कंपनीज को आप उठा के देखेंगे ना, वो कंपनीज business में sales को ग्रोथ करने की साइकोलॉजी को जरूर इंप्लीमेंट करती हैं और इस तरह से अपने प्रोडक्ट रेंज को डिजाइन करती हैं कि कंज्यूमर उसकी डिमांड ज़्यादा करे। साथ साथ मार्केटिंग एंड अवेयरनेस के जरिए भी बहुत business ग्रो करती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोडक्ट रेंज के बारे में। आपको लगेगा प्रोडक्ट रेंज का मतलब है कि ठीक है, जो प्रोडक्ट मेरे पास है उसी की थोड़ी सी और क्वांटिटी बढ़ा दूँ। प्रोडक्ट रेंज चार तरीके से होती है जिसको हमें ध्यान से समझना होगा। सबसे पहली चीज़, आप प्राइस रेंज चेंज करके भी अपनी प्रोडक्ट की रेंज को बढ़ा सकते हैं। अब ये क्या सिस्टम है, एक ही प्रोडक्ट है, एक यूनिवर्सल प्राइस आपके पास है। हो सकता है कुछ लोगों के लिए वो जस्टिफाइड हो, कुछ लोगों के लिए बहुत महंगा हो और कुछ लोगों के लिए सस्ता हो। तो आपको अपने प्रोडक्ट के तीन वेरिएंट निकालने होंगे, लो प्राइस, मीडियम प्राइस और हाई प्राइस। आपने देखा होगा कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी भी ना एक कार के तीन वेरिएंट निकालती हैं, जैसे बेस मॉडल, मिडिल मॉडल और उसके बाद टॉप मॉडल। और टॉप मॉडल के बाद भी जब उनको लगता है और प्रीमियम क्लाइंट मेरे उस प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं, मेरी गाड़ी को खरीद रहे हैं, तो वो उसका लिमिटेड एडिशन या एडिशनल ऑप्शंस के साथ बहुत सारे ऑप्शंस निकाल देते हैं, जिसकी वजह से अलग अलग प्राइस रेंज में वो चीज़ें आने लग जाती हैं। तो आप भी अपने प्रोडक्ट में अलग अलग प्राइस रेंज निकालें। जैसे लो प्राइस बेस्ड है जिसके फीचर्स कुछ कम है, आप देखते हैं जैसे एयर कंडीशन लेने जाते हैं तो एसी में दे दिया भाई ठीक है ये थ्री स्टार है। एक और हमारे पास ऑप्शन है जो फोर स्टार है जिसमें आपका कंजम्पशन बहुत कम होता है, और एक और ऑप्शन दे दिया जिसमें वो फाइव स्टार है, फाइव स्टार रेटिंग दे दी तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कम होगा। कई ऐसी चीज़ें हैं जो आप अपने प्रोडक्ट में कर सकते हैं, लो रेंज, मीडियम रेंज और हाई रेंज, ताकि आप तीनों तरह के कंज्यूमर के साथ डील कर सकें। दूसरा, आपकी क्वांटिटी। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है, हम हमारे business में ना एक ही तरह की क्वांटिटी को लेकर चलते हैं, मतलब पैकेजिंग की मैं बात कर रहा हूँ। मान लीजिए आप नमकीन मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो आपने एक आधा किलो का पैकेट निकाला हुआ है। यहाँ पर आपके पास range of different different packages होने चाहिए, जैसे small packing, medium packing, large packing. आज बहुत सारी कंपनी इस फार्मूले का इस्तेमाल करती हैं, जैसे शैम्पू मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो शैम्पू की आप दो लीटर की बोतल, डेढ़ लीटर की बोतल भी ले सकते हैं, फिर उसके आप छोटी बोतल भी ले सकते हैं two hundred, three hundred M L की, और उसके पाउच भी ले सकते हैं। तो इसका मतलब है उन्होंने small quantity, medium quantity and large quantity के वेरिएंट निकाल दिए, जिसकी वजह से जो कंज्यूमर ज़्यादा क्वांटिटी की वजह से नहीं खरीद पा रहा था वो भी खरीदना शुरू करता है। तो इससे आपकी sale बढ़ती है। जैसे प्राइस रेंज आपने बढ़ाई, उसी तरह से क्वांटिटी की भी अलग अलग रेंज होनी चाहिए। मैं कई एग्जांपल आपको ऐसे बता सकता हूँ, जैसे आप बिस्किट का पैकेट देखते हैं तो वो बड़ा वन के जी का पैकेट भी आता है, उसका हंड्रेड ग्राम का पैकेज भी आता है और उसका पाँच रुपये का पैकेट भी आता है। तो ये तरीके हैं जिसमें आप तीनों तरह के कंज्यूमर को आसानी से कैप्चर कर सकते हैं। फाइन। इसके अलावा ऑफर्स एंड डिस्काउंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि कंज्यूमर की साइकोलॉजी जो है ना वो ऑफर को बड़ी जल्दी एक्सेप्ट करती है, है ना। मैं भी आपको एक एग्जांपल यहाँ पर बताऊंगा। ऑफर्स में क्या हो गया, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स पर अलग अलग डिस्काउंट निकाल दिया आपने, स्कीम निकाल दी कि भाई ये डिस्काउंट हम दे रहे हैं, अगर आप अभी ऑर्डर करते हैं तो फाइव परसेंट डिस्काउंट है, अगर आप वन के जी ऑर्डर करते हैं तो टेन परसेंट डिस्काउंट है, अगर आप हमारे शॉप के, हमारी एजेंसी के मेंबर हैं, मतलब एक मेंबरशिप कार्ड दे दिया तो उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट है, लॉयल्टी बोनस है। इसके अलावा कॉम्बो बनाकर भी हम अपनी sale को बढ़ा सकते हैं। अभी कॉम्बो क्या होता है, दो तरह के अलग अलग प्रोडक्ट का एक पैकेज बना देना, और जब हम दो तरह के अलग अलग प्रोडक्ट का एक पैकेज बनाते हैं जिसकी वजह से वो लोग उस कॉम्बो को खरीद लेते हैं, मतलब हम एक की जगह दो sale कर देते हैं। जैसे आप देखिए, अगर हम शैम्पू की बात करें तो वो शैम्पू के बाद प्लस कंडीशनर का एक पैकेज बना देते हैं। अगर आप शैम्पू का पैकेट लेते हैं, अगर आपका हंड्रेड एम एल का आप शैम्पू लेते हैं तो उसके साथ आपको ट्वेंटी एम एल का कंडीशनर फ्री मिलता है। तो ये तो मैं एक एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ, ये आपको सोचना होगा कि आपके business में कौन सा ऐसा फार्मूला इंप्लीमेंट होता है जिससे आप अपनी sale को बढ़ा सकते हैं और कैसे कॉम्बोज पैक बना सकते हैं। जैसे हमारी कंपनी में हम क्या करते हैं, मॉडुलर किचन की कंपनी है तो हम एक कॉम्बो ऑफर निकालते हैं कि लोग माइक्रोवेव खरीदते हैं, अवन खरीदते हैं, चिमनी खरीदते हैं, हॉब खरीदते हैं। तो हम क्या कहते हैं, मान लो किसी व्यक्ति को चिमनी की रिक्वायरमेंट है लेकिन हॉब की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो हम बताते हैं कि मान लीजिए आपका चिमनी है पंद्रह हज़ार का और हॉब है वो भी पंद्रह हज़ार का, लेकिन उस व्यक्ति को एक ही चीज़ की रिक्वायरमेंट है, दोनों की पेमेंट कितनी हुई तीस हज़ार रुपये। तो हमने कहा आप अगर इसका कॉम्बो लेते हैं तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये में मिल जाता है। तो वो पर्सन क्या कहता है, ठीक है मुझे पाँच हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है, पंद्रह हज़ार की चीज़ दस हज़ार में मिल रही है, तो वो <clears throat> कॉम्बो पैक खरीद लेता है, जिसकी वजह से हमारी sale बढ़ जाती है। तो आपको कॉम्बो की स्कीम्स निकालनी है। इसके अलावा कंज्यूमर साइकोलॉजी को बीट करती हुई कुछ स्कीम्स होती हैं। मैंने एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देखा, वही एग्जाम्पल मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। एक नारियल वाला अपनी शॉप पर बैठा हुआ था, उसकी शॉप पर एक बोर्ड लगा हुआ था कि तीस रुपये का नारियल है ना, और उसकी sale बहुत ज़्यादा नहीं हो रही थी। तो वहाँ एक मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव आया, उसने कहा अगर ज़्यादा नारियल बेचने ना तो एक फार्मूला अपनाओ। ये पार्ट ऑफ एग्जाम्पल है, may be part of funny one. उसने कहा कि अगर आपकी शॉप नारियल की है और आपने नारियल की शॉप पर एक बोर्ड लगा दिया कि एक नारियल तीस रुपये का, उस व्यक्ति ने सिर्फ एक चेंज किया कि एक नारियल तीस रुपये का और तीन नारियल सौ रुपये के। अब एक कंज्यूमर वहाँ आया, उसने कहा अगर सौ रुपये के तीन नारियल, इसका मतलब ये तो महंगा पड़ गया। तो उसने पहली बार एक तीस का खरीदा, फिर एक और खरीदा, फिर एक और खरीदा। उसको ऐसा लगा मैंने दस रुपये बचा लिए, मतलब तीस प्लस तीस प्लस तीस, उसको लगा मैंने नब्बे रुपये खर्च किए पर मैंने सामान सौ रुपये का ले लिया। केवल एक बोर्ड को चेंज करने की वजह से उसकी sale बढ़ गई। एक पार्ट ऑफ जोक भी हो सकता है, पार्ट ऑफ लर्निंग भी हो सकता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप स्कीम को कैसे समझते हैं। कई बार ऐसी स्कीम्स होती हैं, हमें बहुत सारे जो शॉपकीपर्स हैं उनको पता होता है कि मेरे जो क्लाइंट हैं वो सैलरी बेस्ड एम्प्लॉई है, उनको पता है एक तारीख से दस तारीख के बीच में सबकी सैलरी आती है, है ना, और एक तारीख से दस तारीख तक sale जो है वो ज़्यादा होती है, लेकिन बारह तारीख पंद्रह तारीख जब तक आती है, बीस तारीख आती है, अट्ठाईस तीस तारीख आती है, तब तक sale घटना शुरू हो जाती है। तो वो स्कीम्स निकाल देते हैं कि पच्चीस तारीख से तीस तारीख के बीच में अगर आप प्रोडक्ट लेते हैं तो आपको स्कीम में हम ये एक एक्स्ट्रा प्रोडक्ट देंगे, या ये डिस्काउंट देंगे, या हम एक्स्ट्रा बेनिफिट देंगे, या हम ये कॉम्बो ऑफर निकालेंगे। तो आप स्कीम के बेस पर भी अपने कंज्यूमर की साइकोलॉजी को समझते हुए अपने प्रोडक्ट को आसानी से sale कर सकते हैं, sales के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं और एडिशनल प्रोडक्ट भी sale कर सकते हैं। फाइन। तो बात रही प्रोडक्ट रेंज। प्रोडक्ट रेंज तीन तरह से होता है, low price, medium price, high price, packaging quantity based, small, medium and large, या ऑफर बेस्ड। आपने डिस्काउंट निकाला, आपने कॉम्बो ऑफर निकाला, आपने डिफरेंट डिफरेंट साइकोलॉजी को बीट करने वाली स्कीम्स निकाली। अब ज़रूरत क्या है, आप देखिए ब्रांड की जब एडवर्टीजमेंट आप देखते हैं, आप टीवी चैनल देखते हैं, उस टीवी पर जब आपको ऐड दिखाई देता है तो उस ऐड से लर्निंग कीजिए कि इसने कौन सा ऐसा फार्मूला इंप्लीमेंट किया जिसकी वजह से उनकी sale बढ़ गई। फाइन, यही तरीका आप अपनी कंपनी में भी अपना सकते हैं। इसके बाद कंजम्पशन की अगर मैं बात करूँ ना, आज बहुत सारी कंपनी इस तरह से अपने प्रोडक्ट की पैकेजिंग या प्रोडक्ट को डिज़ाइन करती हैं या इस तरह से अवेयरनेस फैलाती हैं जिसकी वजह से कंजम्पशन बढ़ जाती है। आपका ग्राहक, मैं उदाहरण के लिए लेता हूँ, मान लीजिए आपका ग्राहक आपका कोई प्रोडक्ट खरीदता है, मान लीजिए एक वो एलोवेरा जूस खरीदता है और रोज़ वो एक ढक्कन पीता है, आपको पता है वो एक महीने में ख़त्म हो जाएगा। तो आपने ऐसी अवेयरनेस फैलाई कि अगर आप वो एलोवेरा जूस एक बार सुबह और एक बार शाम को पीते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो क्या इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, जो उसका प्रोडक्ट तीस दिन में ख़त्म हो रहा था वो पंद्रह दिन में ख़त्म हो जाएगा। ये एग्जाम्पल की बात है, फाइन। तो कंपनीज क्या करती हैं, कंजम्पशन को बढ़ाने के लिए अपनी पैकेजिंग को ऐसे डिज़ाइन करती हैं कि वो वन टाइम यूजेबल होती है, जिसकी वजह से वो प्रोडक्ट की कंजम्पशन बढ़ जाती है। जैसे अगर आप पाउच बेस्ड शैम्पूज देखते हैं तो वहाँ पर जैसे आप पाउच को काटते हैं उसमें कट दिया होता है, यहाँ पर छोटा सा कट दिया हुआ है और ऐसे दिया है कि आप ऐसे ही फाड़ दें। जैसे आप पाउच फाड़ते हैं तो उसके बाद आपका शैम्पू चाहे कम रिक्वायर्ड हो लेकिन फिर भी पूरा पाउच यूज़ हो जाता है कई बार, जिसकी वजह से कंजम्पशन बढ़ जाती है, फाइन। आप टूथपेस्ट बनाने वाली कंपनीज को देखें, पहली बात तो प्रोडक्ट की बहुत सारी रेंज निकालती हैं, ये ऑक्सी फ्रेश है या इसमें ये चारकोल वाला है, ये नीम वाला है, ये हल्दी वाला, बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस निकालती हैं ना कॉलगेट कंपनीज। तो वो आपको देखना है कि आप किस तरह की पैकेजिंग करें ताकि आप आसानी से साइकोलॉजिकल रूप से कंज्यूमर की डिमांड को बढ़ा दें, है ना। आप अगर रेस्टोरेंट्स में जाते हैं ना तो बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ, रेस्टोरेंट की जो सर्विस होती है थोड़ी सी स्लो होती है, उसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। जब सर्विस स्लो होती है तो आप धीरे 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 खाते हैं तो आपकी क्वांटिटी ज़्यादा लगती है। साथ ही साथ जो सर्विंग बाउल, सर्विंग स्पून होती है ना, और एक ईटिंग स्पून होती है जिससे आप खाना खाते हैं, आप कभी भी देखें रेस्टोरेंट में ईटिंग स्पून का जो साइज़ है वो बड़ा होता है, क्योंकि जब आप ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में खाते हैं तो आप ज़्यादा इनटेक करते हैं, जिसकी वजह से उनकी sale बढ़ती है, फाइन। तो वो आपको देखना है कि क्या आप आइडिया ऐसा लगा सकते हैं इसकी वजह से आपके कंज्यूमर की इस तरह से पैकेजिंग डिज़ाइन हो कि वो वन टाइम यूजेबल हो। इसके अलावा कंपनीज अवेयरनेस पर बहुत ज़्यादा काम करती हैं, कंज्यूमर को अवेयर करके कि ये प्रोडक्ट आप अधूरा यूज़ कर रहे हैं, अगर इसकी क्वांटिटी बढ़ाएंगे तभी होगा। जैसे डिटॉल, डिटॉल का आप ऐड देखते हैं, कहते हैं खाना खाने से पहले भी धोना है और खाना खाने के बाद भी धोना है हाथ। तो एक मतलब कि बहुत से लोग जो खाना खाने से पहले हाथ धोते हैं वहाँ कंजम्पशन आधी है, लेकिन उन्हें खाना खाने के बाद ज़रूर हाथ धोना है, क्योंकि खाने के साथ साथ बहुत सारे बाद में जो खाना हाथों पर रह जाता है इससे बहुत सारा बैक्टीरिया पैदा होता है, है ना, आप बहुत हाइजीनिक नहीं रह पाते हैं, तो आपने कंजम्पशन बढ़ा दी। अगर टूथपेस्ट की एडवर्टीजमेंट देखेंगे ना तो वो हमेशा बताते हैं कि दो बार करो, एक बार सुबह और एक बार रात को सोते वक्त। या वो क्या करते हैं, अपने टूथपेस्ट का, एक कंपनी ने टूथपेस्ट की sale को बढ़ाने के लिए केवल एक ही फार्मूला अपनाया। उन्होंने क्या किया कि टूथपेस्ट से जहां से निकलता है ना उसका होल बड़ा कर दिया। उन्होंने क्या किया, टूथपेस्ट का होल बड़ा कर दिया, और होल बड़ा, जैसे ये होल है, इसको क्या किया, इसको बड़ा कर दिया थोड़ा सा। बड़ा करने की वजह से जो उसका जो रेडियस और डायमीटर होता है टूथपेस्ट जो पेस्ट जो निकलता है वो बढ़ गया, जिसकी वजह से कंजम्पशन बढ़ गई। अगर आप ऐड देखेंगे ब्रश की, टूथपेस्ट के साथ जो ब्रश होता है उस ब्रश में हमेशा टूथपेस्ट ऐसे लगाया जाता है पूरे के पूरे ब्रश पे।
जबकि जनरली आप अपने ब्रश पर केवल एक बूंद बराबर पेस्ट लगाते हैं तब भी आपके जो दांत है वो अच्छे से क्लीन हो जाते हैं, पर वो जब भी जब भी दिखाते हैं ऐड में वो ऐसे दिखाते हैं पेस्ट लगा हुआ, फुल भरा हुआ, है ना। तो ये दिखाते हैं कि ऐसे यूज़ करना चाहिए ताकि कंजम्पशन बढ़े। तो आपको देखना है कि किस तरह से आप ऐसी पैकेजिंग डिज़ाइन करें कि लोग आपके प्रोडक्ट को जब यूज़ करें तो वो पैकेजिंग खुलने के बाद वो एक बार ही उसको यूज़ कर लें सारा का सारा, है ना। और दूसरा अवेयरनेस, आप अपने प्रोडक्ट से संबंधित ऐसी अवेयरनेस फैलाएं जिसकी वजह से आपका क्लाइंट उस प्रोडक्ट को ज़्यादा कंज्यूम करे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, that is create a distribution network. ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी business के लिए। अगर आपको business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना है, खाली बात sales वॉल्यूम की नहीं है, एक्सपेंशन करेंगे तब भी आपका sales वॉल्यूम बढ़ेगा और जितने sales हैंड्स आपकी कंपनी के साथ जुड़ते जाएंगे उतना ज़्यादा आपका sale का वॉल्यूम भी ग्रो करेगा और कंपनी भी ग्रोथ की ओर जाएगी। और जितने ज़्यादा sales पॉइंट होंगे उतना ज़्यादा कंज्यूमर तक आप जल्दी पहुंचेंगे, जिसकी वजह से आपका sale फास्ट बढ़ने वाला है। तो sales पॉइंट आप इंक्रीज़ करें। अब sales पॉइंट कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं? अपनी कंपनी के रिटेलर अपॉइंट करें, होलसेलर अपॉइंट करें, डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट करें, सी एंड एफ अपॉइंट करें, सुपर स्टॉकिस्ट अपॉइंट करें। अब आपको लग रहा होगा अटेंड कर, इनको अपॉइंट करने का तरीका क्या है, तो फ्रेंड्स बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल जाएंगे कि how to appoint a retailer या डिस्ट्रीब्यूटर या होलसेलर, या आप जिन कंपनीज के साथ डील करते हैं उनके business को स्टडी करें कि वो किस तरह से करते हैं, तो आपको बहुत सारे आइडियाज़ मिलेंगे। या आप ट्रेनिंग प्रोग्राम अटेंड करके भी ये सारी चीज़ें सीख सकते हैं। business growth strategy का मेरा ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है, वो आप अटेंड कर सकते हैं। फाइन। इसके अलावा अपने स्टोर्स, अपने स्टोर्स बढ़ाएं। अभी स्टोर्स कैसे होते हैं, जैसे आपका डीलरशिप का स्टोर है, फ्रेंचाइजी स्टोर है, मास्टर फ्रेंचाइजी स्टोर है, शॉप इन शॉप है। आपने अपने business को ग्रो करने के लिए ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इंडस्ट्री के लोगों को डीलरशिप दे दी, तो वो जब डीलरशिप होगी तो sales पॉइंट बढ़ेगा। या आपने एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी स्टोर बनाया, जैसे आप फ्रंटियर बिस्किट्स का देखेंगे, आजकल फ्रंटियर बिस्किट्स के एक्सक्लूसिव स्टोर्स बने हुए हैं, है ना, हल्दीराम के एक्सक्लूसिव स्टोर्स बने हुए हैं। तो इस तरह से आप एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी स्टोर्स भी बना सकते हैं। मास्टर फ्रेंचाइजी मतलब आपने पूरे स्टेट में, मान लीजिए मैं यूपी की बात करता हूँ और यूपी में 26 डिस्ट्रिक्ट आते हैं जहाँ पर काम हो सकता है, डिस्ट्रिक्ट तो और ज़्यादा है, तो आपने 26 के 26 डिस्ट्रिक्ट का राइट एक ही पर्सन को दे दिया। अब वो पर्सन अपने अंडर में जल्दी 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 फ्रेंचाइजी या डीलर्स को डेवलप करेगा। तो ये भी एक तरीका है अपने स्टोर्स को डेवलप करने का, sales पॉइंट को डेवलप करने का, ताकि sales की ग्रोथ आए। साथ ही साथ शॉप इन शॉप, बहुत सारी आपने मॉल जैसे देखे हैं जहाँ पर एक बड़े बड़े एरिया में बहुत सारी छोटी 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 शॉप्स बन जाती हैं, तो आप शॉप इन शॉप वालों से मिलकर भी वहाँ पर अपनी यूनिट डाल सकते हैं, या जो ऑलरेडी कर रहे हैं उनके साथ टाई अप कर सकते हैं। तो शॉप इन शॉप का मेथड भी बहुत अच्छा है। इसके अलावा अगर आप कोई भी प्रोडक्ट बनाते हैं तो हर प्रोडक्ट से संबंधित कोई ना कोई ई कॉमर्स कंपनी है। फ्रेंड्स, दो तरीके से काम किया जा सकता है, अपनी खुद की ई कॉमर्स कंपनी स्टार्ट करके, मतलब खुद ऑनलाइन सेलिंग स्टार्ट करके, या Already existing online selling company के साथ टाई अप करके अपने प्रोडक्ट की रेंज को उनके पास तक पहुंचा के नए कंज्यूमर तक हम पहुंच सकते हैं जो अब तक हम नहीं पहुंच रहे थे ऑफलाइन में। तो आप ऑनलाइन sale बढ़ा सकते हैं, अपनी खुद की ई कॉमर्स कंपनी खड़ी कर सकते हैं, या एक अपने पोर्टल पर या अपने एडवर्टीजमेंट में देखिए आप घर बैठे मंगा सकते हैं ऑनलाइन सर्विसेज के जरिए। इसके अलावा आप एग्जिस्टिंग कंपनी का टाई अप कर सकते हैं, जैसे अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, या आपकी इंडस्ट्री से संबंधित बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो ये सर्विसेज देती हैं। जैसे मान लीजिए आप फूड इंडस्ट्री में हैं तो फूड इंडस्ट्री में क्या कौन-कौन सी कंपनीज हैं, जैसे फूड पांडा है, है ना, स्विगी है, जोमेटो है, ऐसे बहुत सारी कंपनीज हैं। अगर आप टूर एंड ट्रैवल में हैं तो आपका ओला है, ऊबर है, इस तरह की बहुत सारी कंपनीज हैं। ये तो आपको देखना है कि आपकी इंडस्ट्री में कौन-कौन सी कंपनीज ऑनलाइन इस business को कर रही हैं, उनसे टाई अप करके भी आप sales वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने business को जब डेवलप करें तो इन सभी फार्मूलाज को फोकस करें, और आज की डेट में सारी की सारी बड़ी कंपनी इन्हीं फार्मूलाज को अडॉप्ट करती हैं। और एक ना प्रश्न होता है बहुत सारे लोगों के मन में कि सर हमारी कंपनी तो बड़ी नहीं है तो हम ये काम कैसे करें। बात ये नहीं है कि आपकी कंपनी बड़ी नहीं है तो ये काम कैसे करें, ध्यान से समझिएगा, ऐसा नहीं है कि जिन कम जो बड़ी कंपनीज हैं वो इस फार्मूले का इस्तेमाल करती हैं। बात यह है कि जो भी कंपनी इन फार्मूले का इस्तेमाल करती है वो बड़ी हो जाती है। ये कंफ्यूजन अपने मन से हटा दीजिएगा कि केवल बड़ी कंपनी की स्ट्रेटेजी है। हर कंपनी जो स्ट्रेटेजी को लगाएगी वो बड़ी हो जाएगी। आपके माइंडसेट पर डिपेंड करता है, गोल पर डिपेंड करता है। business के ऑटोमेशन से संबंधित Videos मेरे चैनल पर दिए हुए हैं, business में sales को फॉलो कैसे करना है उससे संबंधित वीडियो दिए हैं। ज़रूरत है रेगुलर लर्निंग की और लर्निंग के बाद उसको इंप्लीमेंट करने की। आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो वो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं, हमारी टीम आपको उसका जवाब ज़रूर देगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।